काजल की शादी छह महीने पहले ही हुई थी, पर अभी वो अपने मायके आई हुई थी। वो बार बार ससुराल जाने के लिए मना कर रही थी। काजल को रोता देख उसकी माँ भी रोने लगती है, पर काजल की भाभी सुनैना गुस्से में आ जाती है और काजल को सुनाने लगती है। काजल, तुम ये कैसी बातें कर रही हो? हमने कोई गुड्डा गुड़िया का खेल नहीं रचाया। हमने तुम्हारी शादी की है और तुम यहाँ आकर बैठ गई हो। कब तक हम तुम्हें यहाँ मायके में रखकर खिलाते रहेंगे? तुम्हें अपने घर जाना ही होगा। नहीं भाभी, आप मुझे चाहे भूखा प्यासा ही क्यों ना रख लो, मैं अब उस घर में नहीं जाऊंगी, मैं यहीं रहूंगी। काजल की भाभी सुनैना पहले ही काजल को पसंद नहीं करती थी और वो नहीं चाहती थी कि काजल मायके में रहे। वो काजल की परेशानी को सुनना ही नहीं चाहती थी। ये देखकर काजल की मां भी बहुत दुखी हो रही थी। पर काजल का इस तरह से ससुराल ना जाने का डर, इसके पीछे जो कारण था वो आज से कुछ महीने पहले शुरू हुआ था। कुछ महीने पहले काजल गांव की सीधी साधी प्यारी लड़की है। उसके पास एक पालतू गाय है जिसका नाम है भोली। काजल भोली से बहुत प्यार करती है। भोली भी काजल के प्यार को समझती है। काजल भोली को चराने ले जाती थी, उसकी बहुत देखभाल करती थी। एक दिन काजल अपनी गाय को चराने के लिए जा रही थी, तभी उसकी सहेली पूनम आ जाती है। उसे देखकर काजल बहुत खुश होती है। अरे पूनम, तू ससुराल से कब आई? कल रात को ही आई हूँ और आते से ही आज सुबह तुझसे मिलने चली आई। <laughs> ये तो तूने बहुत अच्छा किया। वैसे भी तू रोज रोज तो मायके आती नहीं है, साल में एक बार ही तेरा आना होता है और तुझसे तभी मिल पाती हूँ। क्या करूं, ससुराल के कामों से छुटकारा ही नहीं मिलता। जब शादी हो जाती है ना तो बहुत कुछ बदल जाता है। और तू कब कर रही है शादी? मुझे कोई शादी वादी नहीं करनी, और अगर मेरी शादी हुई भी ना तो मैं अपनी भोली गाय को अपने साथ लेकर जाऊंगी। <laughs> तू ससुराल में गाय लेकर जाएगी, और अगर तेरी शादी शहर में हुई तो? चाहे मेरी शादी गांव में हो या शहर में, मैं अपनी भोली का साथ नहीं छोड़ूंगी। मैं उसे अपने साथ ही लेकर जाऊंगी। मैं इसके बिना नहीं रह सकती। और फिर भोली भी मुझे बहुत प्यार करती है, उसे भी मेरी आदत है। काजल मन ही मन सोचती है कि वो कभी भी शादी नहीं करेगी, पर सुनैना के होते हुए काजल मायके में नहीं रह सकती थी। सुनैना काजल की शादी के पीछे पड़ जाती है और एक दिन काजल को देखने लड़के वाले आ जाते हैं। लड़के वाले शहर से आए थे। मुझे आपकी काजल बहुत पसंद है। काजल को शहरी तौर तरीके सीखने होंगे, क्या ये ऐसा कर पाएगी? हाँ हाँ आंटी जी, हम काजल को सब कुछ सिखाकर ही भेजेंगे। पर मुझे कुछ कहना है। मैं शादी के बाद अपनी भोली को साथ लेकर जाऊंगी, मैं उसके बिना नहीं रह सकती।
ये भोली कौन है?
भोली मेरी गाय है जिसे मैं बहुत प्यार करती हूँ।
काजल की बात को सुनकर दीपक की मां घबरा जाती है, पर दीपक काजल को पसंद कर चुका था तो वो इस बात के लिए बिल्कुल भी नहीं सोचता। वो अपनी मां को मना लेता है और दोनों परिवारों की सहमति से काजल और दीपक की शादी हो जाती है।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा।
काजल भोली को लेकर अपनी ससुराल पहुंचती है। माँ जी, भोली को कहाँ बांधूं? अब तू चाहती है कि मैं तेरी गाय के लिए अलग से कोई कमरा तैयार करूं? मुझे नहीं पता कहाँ बांधना है।
काजल, तुम भोली को लेकर इधर आओ और वो देखो सामने गार्डन एरिया है, वहां बांध दो।
काजल भोली को गार्डन में बांध देती है और अंदर चली जाती है। आते जाते लोग गाय को गार्डन में बंधा देखते और हैरान होते। ये देखो, सामने कमला बहन ने घर के बाहर गाय बांधी है। अब ये शहर के लोग गांव वालों की तरह अपने गार्डन में गाय बांधने लगे हैं। मुझे तो लगता है इन्हें दूध महंगा लगता है, इसलिए घर में ही गाय को बांध दिया है। <laughs> अरे आपको नहीं पता, आजकल जिसको जो समझ आता है वो करता है। लगता है कमला बहन ने गाय पाल ली है। हमें क्या लेना देना, हम चलते हैं। आते जाते पड़ोस के लोगों की बातों को सुनकर काजल की सास गुस्से में आ जाती है और आग बबूला हो जाती है। अगले दिन काजल उठती है और बाहर जाकर भोली को रोटी खिलाती है और भोली के गले में बंधी रस्सी खोल देती है। इतनी देर में काजल की सास कमला बाहर गार्डन में आ जाती है। अरे तुम इसे खोल क्यों रही हो और इसे कहाँ ले जा रही हो? माँ जी, मैं इसे चराने ले जा रही हूँ। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, ये शहर है, सब पागल समझेंगे। चुपचाप इसे वापस बांध दो और अंदर जाकर अपना काम करो। काजल डर जाती है और वो भोली को वहीं बांध देती है। शाम को कमला की सहेलियां आती हैं और वो काजल के लिए कमला को ताना मारती हैं। कमला, तू बहू तो बहुत सुंदर ढूंढ कर लाई है और हमने सुना है बहू अपने साथ एक गाय भी दहेज में लाई है। अच्छा है, वैसे भी दूध बड़ा महंगा हो रहा है, अब तो तुझे रोजाना गाय का ताजा दूध पीने के लिए मिलता होगा। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, वो तो हमारी बहू को अपनी गाय से बहुत प्यार है, इसलिए वो उसे अपने साथ ले आई। रुको, मैं अभी काजल को बुलाती हूँ। काजल बहू, इधर तो आना। कितनी देर से आवाज लगा रही थी, कहाँ थी? तुम्हें पता है ना मेरी सहेलियां आई हुई हैं। माँ जी, वो भोली ने गोबर कर दिया था तो वही साफ कर रही थी। काजल की बात को सुनकर कमला की सहेलियां मुंह छुपाकर हंसने लगती हैं। ये देखकर कमला को गुस्सा आ जाता है। सारा दिन उस गाय के साथ चिपक कर बैठी रहती हो, कुछ और होश ही नहीं है तुम्हें, जब देखो भोली भोली। क्या कमला, तुझे ये गांव की गंवार ही बहू बनाने को मिली थी, कोई और लड़की दीपक के लिए क्यों नहीं ढूंढी? कमला का गुस्सा चरम सीमा पर था। वो एक डंडा उठाती है और भोली गाय के पास जाकर उसे मारने लगती है। तभी काजल भोली के आगे आ जाती है और वो डंडा काजल के सिर पर लग जाता है।
बाप रे, अपनी गाय से इतना प्यार, उसको बचाने के लिए बहूरानी खुद ही आगे आ गई। माँ जी, आप मेरी गाय को क्यों मार रही हो? उसने आपका क्या बिगाड़ा है? क्या बिगाड़ा है? इसी की वजह से आस पड़ोस और रिश्तेदारी में मेरा मान सम्मान पूरी तरह से चकनाचूर हो गया है। इतना कहकर कमला गुस्से में घर के अंदर आ जाती है। कमला अब काजल पर अत्याचार करने लगी थी। वो उसे भूखा रखती थी और भोली गाय का सारा गुस्सा वो उसी पर निकालती थी। घर के सारे काम भी कमला अब काजल से ही करवाती थी। एक दिन तो कमला ने हद ही कर दी। उसने भोली गाय को चुपके से एक ऐसी दवाई खिला दी जिससे भोली बीमार पड़ गई। काजल को जब ये बात पता चली तो वो गुस्से में आ गई और अपनी गाय को लेकर वहां से जाने लगी। चल भोली, यहाँ हमारा कोई नहीं, अब हम यहाँ नहीं रहेंगे। ठीक है, अगर जाना चाहती है तो जा और फिर वापस इस घर में लौटकर कभी मत आना। काजल रोती हुई किसी तरह भोली गाय को लेकर अपने मायके वापस आ जाती है और रोने लगती है। माँ, जिस घर में मेरी भोली को मारने की कोशिश की गई, मैं उस घर में वापस नहीं जाऊंगी। काजल रोने लगती है। उधर काजल की सास बाजार से आ रही थी। रास्ते में एक गाड़ी उससे टकरा जाती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। उसे कुछ लोग अस्पताल लेकर जाते हैं। दीपक भी वहीं पहुंचता है। दीपक को पता चलता है कि सुबह ही काजल भोली गाय को लेकर घर छोड़कर जा चुकी है। दीपक बेटा, मैं जानती हूँ भगवान ने मुझे मेरी गलती की ही सजा दी है। मैंने गौ माता पर हाथ उठाया था, अपनी बहू पर अत्याचार किया, तभी मेरे शरीर पर यह कष्ट आया है। तू जाकर काजल और भोली को घर ले आ, मैं काजल और गौ माता से माफी मांग लूंगी, मैं भी उनकी पूजा करूंगी। दीपक काजल के घर जाता है और उसे माँ के एक्सीडेंट की बात बताता है। ये सुनकर काजल घबरा जाती है और वो भोली गाय के साथ वापस ससुराल लौटती है। कमला हाथ जोड़कर काजल से माफी मांगती है और भोली गाय को प्यार करने लगती है। धीरे धीरे गौ माता की सेवा करने से कमला की तबीयत में सुधार आ जाता है और उस दिन से वो भी काजल के साथ भोली गाय की सेवा करने लगी। सूरजपुर नाम के एक गांव में विशाखा नाम की एक गरीब लड़की अपने पिता के साथ रहती थी। विशाखा की मां बचपन में ही गुजर गई थी। उसके पिता ने ही उसे पाल पोस कर बड़ा किया था। विशाखा के पिता गाय का दूध निकालकर बेचते थे और उसी से ही घर का गुजारा होता था। विशाखा के घर में जो गाय थी वो कभी भी विशाखा और उसके पिता को परेशान नहीं करती थी। एक दिन विशाखा अपने पिता से बोली, पिताजी, आप शाम को घर लौटते हुए चावल का भूसा लेते आना। हमारी छोटी चावल का भूसा बहुत शौक से खाती है।
ठीक है बिटिया, लेता आऊंगा। पर विशाखा बेटी, तुम हमेशा ही इसकी देखभाल में लगी रहती हो। तुम ससुराल चली जाओगी तो ये भी तुम्हारे बिना उदास हो जाएगी।
विशाखा उस गाय को छोटी कहकर बुलाती थी, तब वो गाय बहुत खुश होती थी।
पिता की बातों को सुनकर विशाखा उदास हो जाती है। कुछ दिनों बाद विशाखा के लिए शहर से रवि नाम के एक लड़के का रिश्ता आता है और लड़के वाले उसे देखने आते हैं और विशाखा की शादी पक्की हो जाती है। कुछ दिनों बाद वो ससुराल आ जाती है, पर ससुराल आकर उसको पता चलता है कि उसका पति एक शराबी है और वो बहुत शराब पीता है।
देखो विशाखा, ये तो तुम जान ही गई हो कि मैं शराब पीता हूँ, पर मेरी शराब पीने की सबसे बड़ी वजह थी वो लड़की जिसे मैं प्यार करता था। उसकी कहीं और शादी हो गई, इसलिए मैं उसके दुख को भूल नहीं पा रहा हूँ। माँ ने मेरी शादी तुमसे इसलिए करा दी ताकि मैं इस गम से बाहर आ सकूँ।
नशे में चूर रवि बिस्तर पर लुढ़क जाता है। विशाखा रवि को बिस्तर पर लिटा देती है और रोने लगती है। वो यही सोच रही थी कि आखिर उसकी ज़िंदगी का क्या होगा। वो इस बारे में अपनी सास से बात करती है। देखो बहू, मैं जानती हूँ कि मेरा रवि शराब पीता है, पर खबरदार तुम इस बारे में किसी से भी कुछ नहीं कहोगी, क्योंकि घर की बातें घर के अंदर ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है। अगर तुमने रवि की शराब पीने की आदत के बारे में किसी से कुछ कहा तो तुम इस घर में नहीं रह पाओगी, याद रखना। मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि आप मुझसे इस तरह से बात करोगे। मैंने क्या गलती की है मुझे बताइए। आपका बेटा किसी और से प्यार करता है तो आप मेरे ही पीछे क्यों पड़ रही हैं? आपको मैं ही क्यों मिली थी ज़िंदगी खराब करने के लिए? खबरदार जो मुझसे ऊँची आवाज़ में बात की, बोलने से पहले सोचकर बोला करो। अपनी ज़ुबान को लगाम लगा कर रखो। मेरे पास इतना टाइम नहीं है तुम्हारी फालतू की बातों को सुनने के लिए, इसलिए जाओ जाकर घर का काम पड़ा है वो सब निपटाओ। हे भगवान, मेरे साथ ये सब क्या हो गया? मुझे शादी के बाद इतने दुख के दिन क्यों देखने पड़ रहे हैं? विशाखा रोती हुई घर के काम निपटाने लगती है। तभी उसे अपनी गाय छोटी की याद आती है, पर कोई फ़ायदा नहीं था। वो अपनी छोटी से मिलने गाँव नहीं जा सकती थी। विशाखा जल्दी जल्दी घर के सारे काम निपटा लेती है और थोड़ी देर के लिए कमरे में आराम करने बैठ जाती है। तभी उसकी सास आ जाती है। तुम तो ऐसे आराम कर रही हो जैसे घर का सारा काम निपट गया हो। अभी तो कपड़े धोने बाकी हैं, वो तेरा बाप आकर धोएगा क्या? और आज शाम को ही अपने पिता के पास जाना और बीस हज़ार रुपए का इंतज़ाम करके लौटना। पर सासू माँ, मेरे पिताजी बहुत गरीब हैं, उनके पास बीस हज़ार रुपए कहाँ से आएँगे? ऐसा जुल्म मत करो सासू माँ। विशाखा की सास उसकी एक नहीं सुनती और उसे घर से निकाल देती है। विशाखा रोती हुई अपने पिता के पास जाती है और जाकर अपना सारा दुख बताती है।
कोई बात नहीं विशाखा बेटी, मैं अपनी ज़मीन बेच दूँगा। उससे जो पैसे आएँगे, वो तू अपनी सास को दे देना। कम से कम तू अपने घर में तो रहेगी। अगर मेरे पास रहेगी तो गाँव वाले जीने नहीं देंगे।
जा बेटी, पैसे लेकर अपनी सास को दे दे, बाकी जो तेरी किस्मत में लिखा होगा वो तुझे मिल जाएगा।
पर पिताजी, मैं छोटी को अपने साथ ले जाना चाहती हूँ, मेरा अकेले मन नहीं लगता।
ठीक है बेटी, अपना और छोटी का ख्याल रखना।
विशाखा गाय को लेकर अपनी सास के पास पहुंचती है और उसे बीस हजार रुपए दे देती है। अभी कुछ समय के लिए तो उसकी सास का मुंह बंद हो जाता है, पर वो लालची थी, उसे अभी और भी पैसे चाहिए थे, इसलिए उसने सोचा, रवि बेटा, अगर हम दोनों मिलकर विशाखा की गाय को बेच दें तो लाखों रुपए मिल जाएंगे।
ठीक है माँ, फिर तो हम आज रात को ही इस गाय को ले जाकर किसी को अच्छे दामों में बेच देंगे।
क्या ये दोनों मिलकर मेरी छोटी को बेचने वाले हैं? मेरे जीते जी ऐसा कभी भी नहीं होगा। विशाखा गुस्से में अपनी सास और रवि के पास जाती है। तुम दोनों मिलकर मेरी छोटी को बेचना चाहते हो? मेरे जीते जी ऐसा कभी नहीं होगा। मैं अपनी छोटी से बहुत प्यार करती हूँ, मैं इसे नहीं बेचने दूंगी।
माँ, मुझे लगता है हमें पहले इसे ही ठिकाने लगाना होगा। अगर ये जिंदा रही तो ये शोर मचा देगी। इसके हाथ मुंह बांध दो और हम इसे खाई में धक्का दे देंगे।
रवि और उसकी माँ मिलकर विशाखा के मुंह और हाथ को बांध देते हैं और उसे एक ऊंची खाई पर ले जाते हैं और उसको धक्का देने लगते हैं। पर कहते हैं ना, जानवर इंसानों से भी ज्यादा वफादार होता है। छोटी गाय को पता था कि विशाखा के साथ कुछ गलत होने जा रहा है। वो खूंटे से बंधी अपनी रस्सी तोड़ देती है और उनके पीछे पीछे भागती हुई जाती है और रवि और उसकी माँ को अपने सींग से जोर का धक्का देती है। हाय मेरी मैया, कोई बचाओ, ये गाय हमें जान से मार देगी।
वो रहे इंस्पेक्टर साहब दोनों माँ बेटे, इन दोनों को पकड़ लीजिए। इन्होंने मेरी फूल सी बच्ची को मारने की कोशिश की। वो तो अच्छा हुआ मैं तो तुझे और छोटी से मिलने आ रहा था। मैंने छोटी को तेरे पीछे भागते हुए देखा तो मैं भी दौड़ आया।
छोटी, इन दोनों को छोड़ दे। देख पिताजी पुलिस को ले आए हैं, अब इन्हें इनके किए की सजा कानून देगा। रवि और उसकी माँ को पुलिस पकड़कर ले जाती है और अपनी बहू को मारने की कोशिश के इल्जाम में दोनों माँ बेटे को सजा हो जाती है। विशाखा अपनी गाय के कारण बच गई थी, वरना रवि और उसकी माँ तो उसको मारने ही वाले थे। विशाखा अपनी गाय छोटी को गले से लगा लेती है और फिर कुछ समय बाद विशाखा के पिता पूरी छानबीन करके विशाखा की शादी दोबारा एक ऐसे लड़के से करते हैं जो उसको बहुत ही प्यार करता था और उसको समझता था।